नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Singh Microsoft certified trainer आज लेकर आया हूँ एक नया वीडियो आपका excel के ऊपर। microsoft excel के अंदर बेसिक्स ऐसा लोगों को लगता है कि हमें बहुत आता है, लेकिन एक चीज याद रखना हमेशा कि जब जिंदगी में बहुत ऊंचाई तक जाना है या किसी भी बिल्डिंग को बहुत ही टॉप तक लेके जाना है तो उसकी फाउंडेशन बहुत ही स्ट्रांग होनी चाहिए। तो अगर आपका बेसिक स्ट्रांग नहीं होगा तो ना ही आप कोई इंटरनेशनल एग्जाम पास कर पाओगे और आपको हमेशा हेल्प लेनी पड़ेगी पूरे जीवन भर अपने कॉलीग से, अपने फ्रेंड से, हर जगह पर। तो बेसिक स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। जिसका बेसिक स्ट्रांग नहीं है वो एडवांस लेवल को सीख ही नहीं सकता। तो आइए मैं कुछ छोटी-छोटी मगर मोटी बातें यहाँ पर बताऊंगा। जैसे कि ये पर्टिकुलर टेबल है और इस टेबल को मैंने यहाँ पर कॉपी किया और मैं यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ। अब ये जो पर्टिकुलर टेबल को मैंने पेस्ट किया है, आप देखोगे तो इसके आउटसाइड में बॉर्डर है। अब मुझे कंप्लीट बॉर्डर्स देखना है, इसमें बॉर्डर देना है। तो यहाँ पर देखिए फॉन्ट ग्रुप के अंदर, जैसे होम टैब के अंदर फॉन्ट ग्रुप है, फॉन्ट ग्रुप के अंदर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ऑप्शन मिल गया कि बॉटम में ही सिर्फ बॉर्डर करना है या टॉप में बॉर्डर करना है, लेफ्ट राइट है, नो बॉर्डर्स करना है। तो जैसे हम नो बॉर्डर्स पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पर आपको आउटसाइड बॉर्डर दिख रहा होगा, यहाँ पे कोई बॉर्डर नहीं दिख रहा है। तो आप इसको बॉर्डर निकालना भी बोल सकते हो, आप बॉर्डर सिंपली तरीके से निकाल दिया अगर दिया है तो। या आप देखो आउटसाइड बॉर्डर्स, तो अगर मैंने क्लिक किया आउटसाइड बॉर्डर तो इसको पूरा आउटसाइड बॉर्डर एक तरीके से मिल, मिल चुका है, जैसे यहाँ पर दिया गया है। अब मैं इसे सेलेक्ट करता हूं। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देखो थिक आउटसाइड बॉर्डर, मतलब जो बॉर्डर होना चाहिए आउटसाइड वो एक बहुत ही पतला सा है, थोड़ा सा मोटा होना चाहिए, थिक बॉर्डर होना चाहिए। तो थिक बॉर्डर पे मैं क्लिक करता हूं तो अब आप देखोगे तो यहाँ पे थिक बॉर्डर आ चुका है। अब आपको सर ऊपर तो दिख नहीं रहा है। देखिए इस टेबल को आप सिलेक्ट करना है, अगर पूरे के पूरे टेबल को मूव करना है आपको, इस प्लेस से कहीं और मूव करना है तो आप यहाँ पर आ जाओ। जैसे इसके बॉर्डर पे आप आ जाओगे तो आपको ये लेफ्ट राइट अप डाउन का एरो की मिलेगा। ये एरो की जो आपको दिख रहा है यहाँ पे माउस कर्सर, इसको यहाँ पे क्लिक करना है और माउस बटन को बिना छोड़े ड्रैग करके इस टेबल को जहां पर भी लेकर जाना है आप लेके जा सकते हो। जैसे मैं थोड़ा सा नीचे यहां ला दूंगा तो देखो मैंने इस टेबल को कैसे मूव किया, इसको कहते हैं मूव करना। अब आपको सारी बॉर्डर्स यहाँ पर परफेक्टली दिख रहे होंगे। अब अगेन आप इसको सेलेक्ट करके यहां से यहां जहां पर भी चाहो आप उसे मूव कर सकते हो। तो इस तरीके से आपने देखा टेबल को। अगेन मैं इसे कॉपी करता हूं, यहाँ पे पेस्ट करता हूं। पेस्ट करने के बाद अब हम थोड़ा बॉर्डर्स पे चले जाते हैं। अब देखो यहाँ पर एक आता है आपके पास border, all borders. All borders क्या काम करता है, अंदर बाहर हर जगह सारे सेल को एक बॉर्डर दे देगा। तो आप इसे क्लिक कर दो ऑल बॉर्डर्स। तो अब आप यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पर परफेक्टली एक बॉर्डर दिया जा चुका है। जैसा कि टेबल हमने ऑलरेडी कॉपी किया है तो मैं इसे पेस्ट करूंगा यहाँ पे कॉपी और यहाँ पे मैंने पेस्ट किया। आइए कुछ formatting देख लेते हैं इसके अंदर कैसे डेटा को हम फॉर्मेट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने ये हेडिंग को सिलेक्ट किया, हेडिंग को सिलेक्ट करने के बाद मेरे पास दो ऑप्शन मिलते हैं फॉन्ट ग्रुप के अंदर। ये पहला ऑप्शन है, यहां पर वो क्या बताता है, ये उसके बैकग्राउंड को कलर करता है, जैसे कि बैकग्राउंड ब्लैक कलर।
बैकग्राउंड में व्हाइट, ब्लू या फिर ऐसा कोई भी कलर आप ले सकते हो। ये बैकग्राउंड कलर है। दूसरा है फॉन्ट कलर, तो फॉन्ट को ब्लैक कलर या ब्लू कलर और यहाँ पे ऑरेंज या ग्रीन कोई भी। तो आप देख रहे हो सिर्फ फॉन्ट कलर हो रहा है। तो ये दोनों चीजों में अक्सर लोग कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा formatting दिया जाए। तो आप एक चीज मैं ट्रिक आपको यहाँ पर बताता हूँ, अगर एक चीज आपने डार्क ली है तो दूसरी आपको लाइट लेनी है। फॉर एग्जाम्पल कि जैसे कि मैं यहाँ पर ये ग्रीन बैकग्राउंड डार्क ले लिया मैंने, तो बैकग्राउंड कलर मैंने डार्क ग्रीन ले लिया। अब मैं फॉन्ट पे जाऊंगा ना तो इनमें से कोई भी लाइट कलर में ले सकता हूँ ऊपर वाले, तो कोई भी लाइट कलर आपने यहाँ पर ले लिया। तो इस तरीके से ये कॉम्बिनेशन होता है कि डार्क के ऊपर लाइट कलर आप इस तरीके से, तो मैंने यहाँ पर ही दिया। अब यहाँ पर कोई और कलर देना है तो यहाँ पर हम जाते हैं, तो यहाँ पर अब हम कोई लाइट कलर ले लेते हैं, जैसे कि बैकग्राउंड का कलर यहाँ पर मैंने ये लाइट वाला ब्लू ले लिया। तो अब मैं फॉन्ट का कलर कोई भी डार्क वाला ले लूंगा यहाँ से, आप देख सकते हो ब्लू में ही लेना है या किसी और में लेना है, ये आपकी चॉइस होती है, आपके ऊपर होता है। कोई भी डार्क कलर ले सकते हैं, जैसे मैंने पर्पल कलर यहाँ पर ले लिया। तो इस तरीके से मैंने इसे कलर कॉम्बिनेशन इस तरीके से दे दिया, ठीक है। आइए अब एक और इसे हम कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम इसे पेस्ट करते हैं। अब ये जो टेबल में मैंने कॉपी पेस्ट किया है, यहाँ पर मैं क्या काम करता हूं कि मैं इसे सिलेक्ट करता हूं, थोड़ा सा मैंने इसे बोल्ड कर दिया या मैंने इसको इटैलिक कर दिया या मैंने इसको अंडरलाइन कर दिया। ये सारी चीजें आप यहाँ से कर सकते हो। अंडरलाइन के अंदर भी आपको डबल अंडरलाइन का भी ऑप्शन मिलता है। तो ये सारी चीजें बोल्ड करना, इटैलिक करना, अंडरलाइन करना, ये सारी चीजें आप यहाँ से कर सकते हो। फिलहाल मैं इसे बोल्ड रख देता हूँ। फॉन्ट की साइज को बड़ा करना है तो ये आपका फॉन्ट को चेंज करना या फिर फॉन्ट की साइज को बड़ा या छोटा करना, ये आपके ऊपर है। जैसे कि मैंने थोड़ा सा फॉन्ट यहाँ पर चेंज कर दिया, ये बोल्ड वाला मैंने ले लिया। फिर मैं इस टेबल को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। अब मैं इसका थोड़ा फॉन्ट बड़ा कर दे रहा हूँ यहाँ पे, और इसका थोड़ा सा साइज बड़ा करने के बाद मैंने फॉन्ट को भी थोड़ा सा चेंज कर लिया। इसमें से कोई एक अलग फॉन्ट लिया, मैं जानबूझ के अलग थोड़े से फॉन्ट ले रहा हूँ, आगे हम कुछ करेंगे इसके ऊपर। तो ये आपने देख लिया कि मैंने बहुत सारी चीजों को इसमें ये करके यहाँ पर बेसिक्स जो चीजें थी वो सारी चीजें ऐसी कर ली हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आपने क्या क्या सीखा? आपने यहाँ पे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करना, बॉर्डर्स के बारे में सीखा, बैकग्राउंड का कलर देना, फॉन्ट का कलर देना सीखा, साइज को बड़ा या छोटा करने के लिए ये ऑप्शन है आपके सामने, और दूसरा फॉन्ट को बड़ा या छोटा करने के लिए ये ऑप्शन है, और यहाँ से आप फॉन्ट को ये दे। तो पूरा जो फॉर्मेट ऑप्शंस में ऐसी बहुत सारी चीजें थी जो हमने यहाँ पर कवर की है, बहुत सारी सीखी हुई है, ठीक है। सो आई होप ये वीडियो आपको बेसिक के हिसाब से बहुत ही अच्छा लगा होगा। आप इसको प्रैक्टिस कर लिए, और इतना ही नहीं है, नेक्स्ट वीडियो में हम इनमें बहुत सारी एडवांस चीजें भी सीखेंगे।